हो। सो, हमारी आज की वीडियो इसी टॉपिक पे बेस्ड है GTA top five betrayal and some reasons behind it and उन बिट्रेयल का क्या इम्पैक्ट हम पे पड़ा। हम ये सब इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। सो, मैं होप करता हूँ कि आपको इस वीडियो में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। एंड गाइज़ हाँ मैंने पिछले से पिछली वीडियो में एक क्वेश्चन पूछा था। मैंने उस वीडियो में कितनी बार क्रेटोस वर्ड को यूज़ किया था। एंड भाई साहब <laughs> मतलब मुझे मोर देन 300 आंसर मिले थे गाइज़ एंड उसमें से सिर्फ़ दो लोगों ने सही आंसर दिए। आई मीन लिटरली बाकी सबने 69 69 लिख रखा है। कुछ लोगों ने तो ये भी आंसर किया है कि इट्स ओवर 9000 अरे भाई ड्रैगन बॉल का फ़ैन हूँ बट इतना भी नहीं। एंड गाइस आंसर 69 नहीं था। आंसर था 120 एंड सही आंसर सब दो ही लोगों ने दिया है। सो, वो दो लोग हैं Radvanesh 2007 Rohit Kashyap that's it and without wasting any more time let's begin this video. Number five Billy betrayed Johnny so guys basically Billy यहाँ पे लॉस्ट एमसी का लीडर हुआ करता था एंड जॉनी उसका काफ़ी क्लोज फ्रेंड था एंड ऐसा कह सकते हैं कि राइट हैंड भी था। बट बिली ने जॉनी को कैसे बिट्रे किया? Let me explain Lost MC gang के दो और राइवल गैंग हैं Angel of Death and Triads अब यहाँ पे लॉस्ट एमसी गैंग ने ट्रायड से ड्रग्स की चोरी की थी एंड वही drugs Lost MC gang Triads को वापस बेच रहे थे। और इस ड्रग डीलिंग के मीटिंग में जॉनी डील करने गया था एंड बिली वहाँ पे एज ए लुकआउट था। बट सडनली डील कंप्लीट हुई नहीं बट ट्रायड्स गैंग वालों ने जॉनी पर ओपन फायर कर दी और वहाँ पे ढेर सारे ट्रायड्स आ गए। यानी कि सिंपल बात थी, ये एक सेटअप था। बिली ने जानबूझकर जॉनी को उस ड्रग डीलिंग में छोड़ दिया और खुद बाहर खड़ा था। इनफैक्ट वहाँ पे पुलिस भी आ गई, यानी कि किसी ने पुलिस को भी इस ड्रग डीलिंग के बारे में इन्फॉर्म कर दिया था। एंड वहाँ पे पुलिस आकर बिली को ही पकड़ लेती है, यानी कि बिली अपने ही जाल में फंस गया। बट बिली शाउट कर रहा था एंड ये कह रहा था कि असल में जॉनी ही रैट है। उसी ने लॉस्ट एमसी को बिट्रे किया एंड ये सेटअप किया। बट जहाँ तक गेम हमें एक्सप्लेन करती है कि असली बिट्रेयल बिली नहीं किया था लॉस्ट एमसी के साथ एंड जॉनी के साथ। बट स्टिल ये भी काफ़ी कंट्रोवर्सी वाला टॉपिक है। सो, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट बिट्रेयल की तरफ़ यानी कि नंबर फोर मिशेल अब गाइज़ जिन लोगों ने जी टी फोर खेला है उनको शायद सबसे ज़्यादा दर्द इसी चीज़ में हुआ होगा जब मिशेल ने हमें बिट्रे किया था। अब गाइज़ लेट मी एक्सप्लेन लगभग गेम के स्टार्टिंग में ही हम रोमन के लिए टैक्सी ड्राइवर का काम कर रहे थे, उसकी हेल्प कर रहे थे। सो, एक मिशन में हमें रोमन की गर्लफ्रेंड मैलरी को पिकअप करना था एंड उसके साथ उसकी फ्रेंड मिशेल भी थी। देन मैलरी ने हम दोनों को सजेस्ट किया कि हमें डेट करना चाहिए, यानी कि निको बेलिक एंड मिशेल को डेट करना चाहिए एंड दोनों ने डेटिंग स्टार्ट भी कर दी। एंड गाइस गेम के काफ़ी काफ़ी आगे तक निको एंड मिशेल ने एक दूसरे को डेट किया। वो लोग घूमने जाते थे, काफ़ी कुछ शेयर करते थे। And seriously as a player मुझे लगा कि मिशेल निको बेलिक की एक अच्छी गर्लफ्रेंड है एंड शायद फ्यूचर में इसका बहुत अच्छा रोल होने वाला है। बट एक मिशन रॉन्ग इज़ राइट में, जहाँ पर हम एक अबैंडन्ड हॉस्पिटल से कोकेन चुरा कर लाते हैं और जैसे ही लिटिल जेकब से मिलते हैं, वहाँ पे मिशेल अपीयर हो जाती है। वो निको बेलिक को रिवील करती है कि वो असल में एक गवर्नमेंट एजेंट है और वो स्टार्टिंग से ही निको बेलिक के साथ इसलिए थी एंड उसको डेट इसलिए कर रही थी क्योंकि उसको निको बेलिक पर नज़र रखनी थी। एंड असल में उसका नाम मिशेल तक नहीं था, उसका नाम केरन था। और सही बताऊँ तो इससे निको बेलिक और मेरा दोनों का ही दिल टूटा था। मतलब सीरियसली निको बेलिक सच में एक तरह से मिशेल को, यानी कि मिशेल नहीं, केरन को लाइक करने लगा था बट इस मिशन के बाद यार बहुत बुरा हुआ। वैसे निको बेलिक एंड केरन यानी कि मिशेल दोनों एक टर्म पे अग्री करते हैं एंड निको बेलिक मिशेल यानी कि केरन के बॉस के लिए काम करने लगता है, एक अंडर कवर एजेंट बन के। एंड गाइस एक फन फैक्ट जिन लोगों को नहीं पता तो मिशेल यानी कि केरन gta 5 में भी अपीयर हुई थी। ओके गाइज़ अब बढ़ते हैं नंबर थ्री की तरफ़। Catalina betrayed Claude and Carl Johnson. अब गाइज़ gta San Andreas में कैटलीना सीजे की गर्लफ्रेंड थी, बहुत ही कम टाइम तक, लेकिन थी। But suddenly farewell my love mission में कैटलीना क्लॉड के साथ आती है और कहती है कि ये मेरा नया बॉयफ्रेंड है एंड वो विदाउट एनी रीजन सीजे के साथ ब्रेकअप कर लेती है। वैसे सीजे का कोई दिल विल नहीं टूटा था इसमें but
This is my new man. Are you jealous? Are you going to fight for me? Ah?
Nah, nah, I, I could take rejection.
You are jealous and a coward. Now let's race!
Betrayal तो था ना। <laughs> अब गाइस फ्यूचर में कैटलीना क्लॉड को ही बिट्रे करती है और ये था थोड़ा सा डेडली बिट्रेयल। gta 3 के स्टार्ट होते ही पहले एक मिनट के अंदर ही अंदर कैटलीना क्लॉड को बिट्रे कर देती है। वो लोग एक बैंक रॉबरी कमिट कर रहे थे एंड सडनली क्लॉड एक कैमरा को उड़ाता है और सडनली कैटलीना के दोनों गन्स क्लॉड के ऊपर थे एंड उसने क्लॉड को जस्ट शूट कर दिया और कहा स्मॉल टाइम। एंड इसी के साथ साथ कैटलीना gta 3 की मेन प्रोटैगनिस्ट भी बन गई। सही में यार, ये सही में कैटलीना बहुत अनोइंग लगती है मुझे gta games में। गाइज आपको कौन सा कैरेक्टर सबसे ज्यादा अनोइंग लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। क्या कैटलीना आपके अनोइंग कैरेक्टर की लिस्ट में टॉप पर है या नहीं? मेरे तो है। नंबर टू हो लैंस वैंस। अब गाइस बात कुछ ऐसी है कि पूरे gta Vice City game में लैंस मेरा सेकंड फेवरेट कैरेक्टर था टोमी के बाद। एंड लैंस को मैं सही में एक बहुत ही अच्छा फ्रेंड मानता था, एक बहुत ही अच्छा पार्टनर मानता था। पूरे गेम में उसने हमारा साथ दिया, लिटरली गाइस पूरे गेम में। एंड गेम के एंड में यानी कि फाइनल मिशन में जब टोमी एंड लैंस साथ मिलकर रिकार्डो को मारते हैं और लगभग हैप्पी एंडिंग होने ही वाली थी, वैसे ही सनी फोरेली वहाँ पर पहुँच जाता है अपने आदमियों के साथ और तभी ये रिवील होता है कि लैंस ने हमें बिट्रे किया था। जो मनी थे वो भी फेक थे और जो भी इंटरनल इंफॉर्मेशन बाहर जा रही थी वो सब लैंस ही भेज रहा था। देन हमें ना चाहते हुए भी लैंस को उस वक्त मारना पड़ा। अब यहाँ पे बिट्रेयल का रीजन क्या था? अब देखिए, पूरे गेम में लैंस हमारा फ्रेंड था, बट उसकी एक ही कंप्लेन रहा करती थी कि हम उसे जरा तवज्जो नहीं देते थे, हम एज अ बॉस एक्ट करते थे और लैंस को हमेशा अपने नीचे समझते थे। और लैंस की हमेशा यही कंप्लेन थी कि टोमी को अपना एटीट्यूड बदलना चाहिए, बट टोमी उसकी बातों को जैसे इग्नोर कर देता था। But still it hurts man. Number one, Big Smoke and Ryder betrayal.
ट्रस्ट मी ये दोनों कैरेक्टर पूरे gta फ्रेंचाइज के दो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है। एंड इसमें मैं आपके साथ घंटों तक डिबेट भी कर सकता हूँ। No doubt Ryder and Big Smoke दो सबसे ज़्यादा मेमोरेबल कैरेक्टर्स हैं। और गाइज़ लगभग गेम के काफ़ी पोर्शन में हमारा इन दोनों ही कैरेक्टर के साथ अच्छा खासा कनेक्शन भी बन गया था। बट गेम के एक मिशन में हमें सीजर कुछ दिखाने के लिए बुलाता है। जब हम सीजर के साथ एक कार में छुपे बैठे थे तो गेम हमें कुछ रिवील करता है। हम ये देखते हैं कि राइडर एंड बिग स्मोक बालास के साथ थे एंड उन्हीं के पास थी green Sabre car. And green Sabre car का ही यूज़ किया गया था सीजे की मदर को ड्राइव बाय शूटिंग में मारने में। यानी कि इसके पीछे का हाथ बिग स्मोक एंड राइडर का ही था। एंड लेटर हमें ये भी पता चलता है कि Big Smoke and Ryder Frank Tenpenny के साथ भी काम करते थे। यानी कि Ballas, Frank Tenpenny and Big Smoke ये सब आपस में मिले हुए थे। सोचिए guys Big Smoke and Ryder Grove Street के टॉप लीडर्स में से एक थे और यही लोग साले सांप निकले। <laughs> जस्ट किडिंग वेल एक फन फैक्ट बताऊँ गेम के स्टार्टिंग कुछ मिशन में जब हमने बिग स्मोक के मिशन किए थे, जैसे कि वो डैम ट्रेन वाला मिशन सीजे ने एक दो बार बिग स्मोक के घर के बाहर फ्रैंक टेनपेनी की पुलिस कार को देखा भी था एंड सीजे ने पूछा भी था कि फ्रैंक टेनपेनी तुम्हारे घर में क्या कर रहा है? तो बिग स्मोक ने बस यही रिप्लाई किया कि वो मुझे यहाँ परेशान करने आता रहता है। बट असल में वो लोग साथ में ही काम कर रहे थे गाइज़ सो गाइज़ यही थे gta के टॉप फाइव बिट्रियल जिनसे हमें सबसे ज़्यादा दुख हुआ। अब वो हो राइडर बिग स्मोक मिशेल मतलब केरन बिली या हो लैंस इन सब बिट्रियल में ही हमें बहुत ज़्यादा दुख हुआ। सो गाइज़ मैं होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद।